कॉंगरेस का अहंकार साथवे आस्मान पर है उनको जनता जनारदन की परवाद नहीं है वे जनता की आवाज सुनने को तयार नहीं है वो अपने अहंकार में जी रहे हैं अगर गलती हुई कमी रहे गई जनता जनारदन की अपेक्षाओं में खड़े नहीं उत्रे तो कम से कम लोग तंत्र में उनका दाईत्व बनता है कि वो जनता के पास जाएं जनता को कहें कि हमने कोशिच की लेकिन महंगाई कम नहीं हुई लेकिन भाईयो बहनो ये इनका हंकार इतना है कि उनको जनता जनारदन की परवा नहीं है भाईयो बहनो मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ जिनको आपकी परवा नहीं है क्या उनकी परवा करनी चाहिए क्या ऐसे लोगों को सजा करनी चाहिए और इस चुनाओं में ऐसे लोगों को ऐसी सजा करो ऐसी सजा करो आने वाले दिनों में सालों तक हिंदुस्तान की जनता के साथ ऐसी बेवफाई करने की हिम्माद इस देश का कोई भी दल ना कर सके और इतना ही नहीं भाईयों उनके जो साथी डल है जो अपने राजनितिक स्वार्थ के कारान अपने नीजी गुनाहों से बचनों के लिए अपने कारनामों को छिपाने के लिए जो कॉंग्रेस की मदद कर रहे है बार-बार कॉंग्रेस की रक्षा कर रहे है संसत के अंदर बाशन एक करते है लेकिन पिछले दरवाजे से इस सरकार को बचाने का जिनोंने पाप किया है वे भी उतने ही गुनेगार है और वो गुनेगार आपके उत्तर प्रदेश में भी बैटे हुए है अप्रेशित ले उतने है